नमस्कार दोस्तों, इस नई वीडियो में एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपको प्रॉपर तरीका ये बताने वाले हैं कि कैसे आपके अपने मोबाइल में सिम चेंज करना है या फिर नया सिम कैसे डालते हैं। बहुत सारे लोगों को सही तरीका पता नहीं होता है और उल्टा पुल्टा कर देते हैं, जिससे उनके मोबाइल में खराबी होने की भी संभावना बनी रहती है। इस पर हम पहले भी वीडियो बनाए हैं, लेकिन वो वीडियो थोड़ा सा पुराना हो चुका है, तो सोचे कि एक नया वीडियो भी आप लोगों के लिए देना चाहिए। आप लोगों ने खूब उस पर प्यार दिया है, तो इस वीडियो पर भी आप सभी अपना प्यार दुलार दीजिएगा। ये मेरे पास एक पुराना सा रेडमी का मोबाइल है, आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, ये कवरअप है इसलिए खुल कर नहीं दिखा सकते हैं। तो इसको सबसे पहले दोस्तों जो तरीका है इसके में सिम डालने या चेंज करने का, वो सबसे पहले ये जान लीजिए कि कभी भी मोबाइल ऑन करके आप सिम को कभी भी मत डालिए, नहीं तो आपका जो कोई भी नंबर यदि सेव होगा या फिर डेटा कोई भी होगा तो हो सकता है कि डिलीट हो जाए। ऐसा होता नहीं है, लेकिन किसी किसी मोबाइल में मैंने देखा है कि ऐसा हो भी सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने मोबाइल को स्विच ऑफ करना है। यहाँ पर जो नीचे वाला सबसे बटन आपको दिखाई देता है, इसको लॉन्ग प्रेस करके रखिएगा और लॉन्ग प्रेस करके रखिएगा तो यहाँ पर आपको पावर ऑफ या स्विच ऑफ का ऑप्शन दिखाई देगा। चलिए मैं फिर से इसको लॉन्ग प्रेस करता हूँ और यहाँ पर देखिए, तो चलिए सबसे पहले हम इसे स्विच ऑफ करते हैं। यहाँ पर आप एक बार टाइप कीजिए कितने मोबाइल में आपको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखना पड़ता है तब वो स्विच ऑफ होता है, पावर ऑफ होता है। तो यहाँ पर हम एक बार टैप कर देते हैं, ये मोबाइल मेरा स्विच ऑफ हो गया। अब आपको क्या करना है, देखिए ये मेरे पास एक दूसरा सिम है, इसमें डबल सिम पहले से डाला गया है, लेकिन वो सिम नहीं काम कर रहा है, उसमें रिचार्ज नहीं है, इसमें रिचार्ज है, तो इसको हम डालना चाहते हैं तो इसको यहाँ पर पहले रख देते हैं। अब इस तरह का कोई भी एक सिम इजेक्शन टूल आपको जब मोबाइल खरीदे होंगे तो मिला होगा, नहीं मिला होगा तो इस तरह के ही इतने पतला आपको कोई भी टूल ले लेना है। ध्यान रखना है कि ये इस साइड से जो नुकीला ना हो, यानी कि इस तरह से बराबर हो, नुकीला ना हो, नहीं तो आपके मोबाइल को ख़राब भी कर सकता है। तो यहाँ पर इसको ध्यान रखना है। तो यहाँ इस तरह से ले लेना है और इसको इस तरह से कवर को हटा लेना है। कवर को हटाने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक देखिए होल दिखाई दे रहा है, इसमें इसको डालना है अंदर। डालने के बाद थोड़ा सा धीरे से लॉन्ग प्रेस करना है, ज़्यादा ज़बरदस्ती नहीं करना है। जब लॉन्ग प्रेस कीजिएगा तो एक बार वो ये जो वाला जो पर्सन है आपका बाहर निकल कर आएगा। इसको एक बार इस तरह से धीरे धीरे करके आराम से आहिस्ता आहिस्ता आपको दोस्तों जब इतना निकल जाए तो आपको धीरे से इसको अपने हाथ से बाहर निकाल लेना है। और इसको हम बोलते हैं डेडिकेटेड सिम स्लॉट, जो कि इसमें दो सिम और एक यहाँ पर जो खाली दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप मेमोरी कार्ड डाल सकते हैं। और जो ऐसा रहता है, इसमें एक सिम और एक आपको मेमोरी कार्ड लगता है, उसे आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट बोला जाता है। तो हमें ये जियो वाला को बदलना है, तो इसको हम निकाल लेते हैं, यहाँ पर रख देते हैं और ये वाला जो जियो वाला है इसको हम इसमें डालेंगे। आपको देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पर एक कटा हुआ है निशान और इसमें भी कटा हुआ निशान है इस साइड में। देखिए यहाँ पर इस साइड में कटा हुआ है, इसी तरह से इस सिम में भी इस साइड में कटा हुआ है और सिम में जिस तरह से कटा हुआ रहता है उसी तरह से आपको डालना है। यहीं पर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए ये कटा मैच कर जाना चाहिए। देखिए यहाँ पर ये आराम से लग गया। अब इसको फिर से वही चीज़ आपको करना है, यहाँ पर धीरे से इसके अंदर डालना है, धीरे धीरे, ज़बरदस्ती नहीं करना है, आपको आराम से इसे डालना है। यदि चाहे तो आप इसमें मेमोरी कार्ड भी डाल सकते हैं एक साथ। यहाँ पर इस तरह से धीरे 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 आपको प्रेस करते जाना है, ये अपने आप आकर बैठ जाएगा। उसके बाद दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर स्टार्ट करना है अपने मोबाइल को। ये देखिए मेरा मोबाइल स्टार्ट हो चुका है और थोड़ी देर में ये ओपन होगा। आपको दिखाता हूँ कि टावर आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो चलिए, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो मोबाइल है स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ दोनों में टावर आ रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा सा नेटवर्क कम आता है इसलिए कम टावर दिखा रहा है, लेकिन टावर दोनों में शो कर रहा है और वोल्टी भी लिख रहा है। तो दोस्तों यही था पूरा तरीका। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।